आदरणीय अभिभावकों को मेरा नमस्कार। यह वीडियो LKG क्लास के अभिभावकों के लिए बनाई जा रही है, जिसमें बच्चों को कर्सिव के कैपिटल लेटर्स को बच्चे कैसे लिखेंगे उसके बारे में हम गाइडलाइन देने वाले हैं। ठीक है, तो हम शुरू करते हैं इस वीडियो को। सबसे पहले क्या करेंगे कि हम लोगों को कर्सिव के पैटर्न को सीखने हैं, कर्सिव के पैटर्न को सीखने हैं। यहाँ डिफरेंट पैटर्न्स हैं, पैटर्न्स आपको ड्रॉ किए हुए हैं। इन ड्रॉ किए हुए पैटर्न्स को आप क्या करेंगे, इन पैटर्न्स के ऊपर कलम चलाना है। आप देखेंगे किताब को बड़ी ध्यान से, तो किताब को जब आप देखेंगे तो एरो बना हुआ होगा कि किस दिशा में लेकर के जाना है। दिख रहा है एरो आपको? देख रहे हैं, बिल्कुल दिख रहा है एरो। तो चलिए इस पैटर्न को कैसे लिखना है, कुछ नहीं करना है, बस अपने बच्चों को पेंसिल एक दे देनी है। पेंसिल से जैसे जैसे पैटर्न घूम रहा है वैसे वैसे बच्चों को भी पेंसिल घुमाने के लिए आपको कहना है, लाइक this. देखिए पैटर्न यहाँ से शुरू है तो यहाँ से ले करके हम पेंसिल को ऊपर तक ले जाएंगे। फिर इस डॉट वाले पर करिए, यहाँ से ले करके पेंसिल को ऊपर तक ले जाएंगे। अब इस डॉट वाले को करिए, यहाँ से ले करके पेंसिल को ऊपर तक ले जाएंगे, यहाँ से ले करके पेंसिल को ऊपर तक ले जाएंगे। इस प्रकार से जब सारे पैटर्न आपके बच्चे के द्वारा भर ली जाएगी फर्स्ट लाइन को, फर्स्ट लाइन पे करने के बाद उसका एक डुप्लीकेट कॉपी यहाँ करेंगे नीचे में। नीचे पैटर्न नहीं बनाई गई है। अब बच्चों को इतनी अभ्यास हो चुकी होगी कि वह अपने से कर सकता है। तो बच्चा अब यहाँ से अपने से खाली जगह में इस पैटर्न को ले जा कर के बनाएगा ऐसे। ठीक है, इस तरीके से बच्चे से पैटर्न बनवाइए। फिर नीचे के पैटर्न को बनवाइए। ये नीचे का पैटर्न ऊपर से आएगा, ऊपर से नीचे की ओर आके गोला कर देना है ऐसे। जैसे जैसे वो करता जाएगा धीरे धीरे उसका अभ्यास होता जाएगा। चूँकि मैं मोबाइल के स्क्रीन पर लिख रहा हूँ, उंगली से लिख रहा हूँ, इसलिए थोड़ी सी मुझे परेशानी हो रही है। लेकिन आपके बच्चे कॉपी पर लिखवाएंगे बच्चों से या किताब पर लिखवाएंगे तो आपको परेशानी नहीं होनी चाहिए, एकदम परफेक्ट मैच होना चाहिए। जब ये कर लेंगे फिर वैसे ही आप देखेंगे तो नीचे में खाली जगह होगा, तो इस खाली जगह पे फिर अब ऊपर से स्ट्रोक लेकर के आना है और नीचे में जाकर गोला करवा देना है। इस प्रकार से ये स्ट्रोक सीखने हैं, समझ गए। फिर अगला स्ट्रोक सीखना है, इसमें क्या करना है, ऊपर से आधा गोला बनाना है, फिर बिना कलम उठाए हुए, कलम नहीं उठाना है, एकदम एक बार में ऐसे, जैसे कि हम हिंदी के तीन लिख रहे हों, इस प्रकार से। फिर ये खाली जगह में उस स्ट्रोक को करवाने हैं आपको, समझ ही गए होइएगा। इस प्रकार से इन कामों को करवाना है। फिर हम आगे बढ़ेंगे और इस पेज को पूरा कराएंगे, सारे स्ट्रोक्स को पूरा कराएंगे, ठीक है। अब इसका उल्टा है, उल्टा स्ट्रोक आप देखिए, या यहाँ से होगा लाइन तक आएगा, ये ऐसे स्ट्रोक चल रहा है, बिल्कुल लाइन पे घुमाइए। लाइन पे बच्चे घुमा के जब सीख लेंगे तो फिर आप बिना जहाँ डॉट नहीं ड्रॉ है वहाँ घुमा घुमा करके बच्चों से लिखवाएंगे आप। फिर उल्टा सी है, ऊपर से शुरू करके नीचे तक आना है, ऊपर से शुरू करके नीचे तक आना है। ये इस प्रकार से आप स्ट्रोक लिखिए और घुमाइए। फिर अब लगातार यहाँ देख रहे हैं, इसमें कलम नहीं उठना है। एक बार जो कलम यहाँ रखेंगे तो स्क्रीन में जितनी भी दिखाई दे रहे हैं वहाँ तक हम लोग बिना कलम उठाए हुए लिखने का प्रयास करेंगे। यही मेन Cursive की महत्ता है कि एक ही बार में सारे तक हम पहुँचते हैं। तो एक बार हमने कलम यहाँ पर डाउन किया और घुमाना जब हमने शुरू किया तो देख रहे हैं बिना कलम उठाए हुए हम आगे तक जाएंगे। जब तक परफेक्ट शेप नहीं मिलेगा तब तक हम जाते रहेंगे। जब ये हो जाएगा तो खाली जगह में भी वही काम करेंगे, ऊपर जाना है, फिर नीचे आना है, फिर ऊपर जाना है, फिर नीचे आना है, ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे, इस प्रकार से आप काम करवाते जाएंगे। ठीक है पेरेंट्स, तो क्या करना है कि एक दिन में एक पेज ही करवाना है, एक पेज, ये एक पेज पैटर्न का एक पेज करवा लीजिए। जब बुक में हो जाए तो फिर उसकी अभ्यास आप कॉपी में उनको लिख दीजिए। कॉपी में चार लाइन वाली कॉपी आपको दी गई है, चलिए हम आपको बताते हैं। चार लाइन वाली कॉपी हमने आपको दे पर, आपको दे रखी है, इस ढंग की कॉपी, इसमें चार लाइन्स होंगे। अब चार लाइन्स में इन पैटर्न को पहले आप ऊपर से एक बार लिख दीजिएगा अपने कलम से, आप लिख दीजिएगा, आप ऐसे करके यहाँ लिख दीजिएगा।
आप लिख दीजिएगा जिसे बच्चे कॉपी करेंगे, ठीक है। बच्चे फिर नीचे में कॉपी करेंगे। फिर दूसरा पैटर्न यहाँ से लेकर के यहाँ ऊपर से लेकर नीचे तक लिख दीजिएगा, बच्चे उसको नीचे नीचे क्या करेंगे, कॉपी करेंगे। फिर तीसरा पैटर्न में हमारा आधा बी है तो आधा बी लिख दीजिए। यानी आपका काम बनता है कि आप ऊपर के एक लाइन में पैटर्न को लिखेंगे। क्या करेंगे ऊपर के एक लाइन में, ऊपर के एक लाइन में पैटर्न को आप लिख देंगे। ऊपर के एक लाइन में पैटर्न को आप लिखेंगे और बच्चे बाकी वाले में कॉपी करेंगे। बच्चे क्या करेंगे, बाकी वाले में कॉपी करेंगे, ठीक है। तो नियमित रूप से हर दिन एक पेज ही लिखना है। लिखने में आप ध्यान रखिएगा, लिखने में आपको ध्यान रखना है कि हर जो अल्फ़ाबेट है या हर जो पैटर्न है लिखना जो है, तो गौर करिएगा। जैसे यहाँ पर गोला लिखना सिखा रहा है तो देखिए हर का शुरू करने का, कहाँ से शुरू करना है और कहाँ तक जाना है, हर का पैटर्न दिया हुआ है। जैसे यह है तो बता रहे हैं यहाँ से शुरू करना है। देखिए यहाँ से ऊपर के बीच से शुरू करके कलर बदल देते हैं, ब्लू में ब्लू मैच हो जा रहा है, रेड कर देते हैं। ऊपर के बीच से लेकर के नीचे ऐसे आना है और जहाँ से शुरू किए थे वहाँ से गोला घुमा के आगे बढ़ जाना है, ठीक है। क्या कर जाना है, आगे आगे बढ़ जाना है। तो इस प्रकार से आपको जो है आपका यहाँ पर इस तरह से करते जाएगा, एरो के मुताबिक चलना है। तो हम हर दिन के लिए एक एक वीडियो बना कर के डालेंगे कर्सिव का, जिससे कि आपको पता चले कि किस पेज में कैसा मूवमेंट हमको करना है। आप समझ ही गए होंगे किस तरीके का मूवमेंट हमको करना है। इस प्रकार से बिना कलम उठाए हुए ये मूवमेंट आपको बनाने हैं। जैसे जैसे एरो कहेगा वैसे वैसे पहले बुक में भरना है। बुक में भरने के बाद जब आपके बच्चे सीख जाएंगे तो इस चीज़ को आप कॉपी पर लिख देंगे और बच्चे एक एक पेज कॉपी में करेंगे। तो प्रतिदिन एक पेज करना है, कम से कम हर दिन नियमित रूप से एक पेज का अभ्यास बच्चों से कराइए। बच्चे का यदि मन लगता हो, बच्चे की इच्छा हो तो आप दो पेज भी करा सकते हैं, लेकिन देख लेंगे ज़बरदस्ती नहीं। एक पेज नियमित रूप से कराएंगे तो 26 दिन में हम कैपिटल लेटर सीख जाएंगे। बच्चे थोड़े फास्ट होंगे तो हम कर्सिव लेटर 13 दिन में भी सीख सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, कैसे हम अपने बच्चों को इस लॉकडाउन में घर पे कर्सिव के बुक को हम।